सवी और ईशान की शादी का मिला हिंट आज के एपिसोड में और इस तरह होगा इनका मिलन सब्सक्राइब करें इंडिया फोरूम्स हिंदी को और घंटी के निशान को दबाएं ताजा खबरों के लिए सीरियल गुम है किसी के प्यार में आज के एपिसोड में आप देखेंगे कि सवी घर से तो भाग गई है रास्ते में उसे कुछ मुसीवितों का सामना भी करना पड़ता है लेकिन हमारी सवी है बेहत समझदार वो यहां उन गुंडों के सामने ऐसा दिमाग लगाती है कि वो गुंडे खुद बखुद भाग जाते हैं सवी यहां उन्हें यह दिखाने की कोशिश करती है कि वो है पुलिस ओफिस है और आज उसकी ड्यूटी का पहला दिन है पहली जॉइनिंग है और पुलिस का नाम सुनते ही उगुंडों के छक्के छूट जाते हैं बड़ा ट्विस्ट यह है कि आप देखेंगे सवी पहुचेगी इशान के उसी कॉलेज में जहां उसे अड्मिशन लेना है और उसे भेजा है इशान यानि इशान की माने यहां सवी जैसे ही उतरती है इशान उसे देखता है और दोनों के कंधे पर वही वाइट वाला फूल गिरता है जो सवी और विराट जब पहली बार एक दूसरे से मिले थे तो गिरा था सवी और इशान जब एक दूसरे के आमने सामने हो गए और यहां पर गिरेगा फोल इससे इस बात का हिंट तो साफ है कि जल्द ही दोनों की शादी होने वाली है और हम आपको बता दे ईश की कई बार मुलाकात होगी ईशान के साथ और एस सवी की मदद और इस तरफ आपने मम्ट पापा को एक करने के चकर में सवी के बेहत करीब आएगा और अपनी मम्ट पापा को एक करने के लिए उससे शादी करेगा